भिलाई के इंडस्ट्रियल एरिया में एक केमिकल फैक्ट्री में सोमवार को भीषण आग लग गई। आग ने केमिकल से भरे टैंकर को भी चपेट में ले लिया, जिससे उसमें ब्लास्ट हो गया। फायर ब्रिगेड की आठ गाड़ियों ने करीब पांच घंटे की मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया। हाई टेंशन तार में स्पार्क होने से फैक्ट्री में आग लगने की आशंका जताई जा रही है। आग लगने के बाद पुलिस और प्रशासन ने पूरे इंडस्ट्रियल एरिया को खाली कराया। फैक्ट्री में भी कुछ ब्लास्ट हुए हैं, जिसके कारण कुछ देर के लिए भगदड़ भी मच गई थी। बताया जा रहा है कि छह से सात करोड़ का नुकसान हुआ है। फिलहाल इलाके से लोगों को सुरक्षित निकाल लिया गया है और फायर ब्रिगेड की टीम ने आग पर काबू पा लिया।